नमस्कार, एक बार फिर से मैं आप सभी के सामने उपस्थित हूँ एक इंपॉर्टेंट टॉपिक के साथ, जहां पर आज हम बात करने वाले हैं एक मारुबो जनजाति के बारे में। अमेज़न में आप देखते हो कि बहुत सारे अमेज़न के जंगल में आपको जनजातियां देखने को मिलेंगी, लेकिन यहाँ पर क्या हुआ है, जब से स्टारलिंक ने हर जगह पर इंटरनेट की पहुंच सुनिश्चित कर दी है, आसान बना दी है, इसी के साथ खबरें यह आ रही हैं कि जो मारुबो जनजाति है, जिनकी संख्या मात्र 2000 है, वो अब पोर्न एडिक्टेड हो रही हैं। वो गलत जो सामग्री है उनको देख रही हैं, उनका जो बिहेवियर है वो धीरे धीरे चेंज हो रहा है और वो जो आपका वेस्टर्न पैटर्न है उसको अपनाती जा रही हैं। यदि मैं जनजाति की बात करूं तो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में भी इनको स्पेशल एक प्रोटेक्शन प्रदान किया गया है। इनके लिए अलग एक आयोग है जो इनकी सुरक्षा करता है, इनके जो स्थान है जहाँ पर ये रहते हैं, इनका खान पान, हर एक चीज़ को हम क्या करते हैं, संरक्षित करते हैं। क्यों? क्योंकि ये क्या है, एक ऐसी जनजाति है जो एक तरीके से बहुत टाइम से रह रही हैं, कार्य करी, उनकी अपनी एक संस्कृति है जिसको हम सम्मान देते हैं, ठीक। लेकिन यहाँ पर एक रिपोर्ट बता रही है कि जब से इन इलाकों पर इंटरनेट पहुंचा है, जनजातियों के पास इंटरनेट पहुंचा है, तब से ये जनजाति पोर्न एडिक्टेड होती जा रही है। चलिए देख लेते हैं आखिर न्यूज़ क्या थी और क्या चीज़ें हैं इसमें। लेकिन इससे पहले सूचना कि हमारी समर सेल जो है वो आपकी सेवेंथ ऑफ जून तक की एक्सटेंड कर दी गई है, तो जल्द से जल्द जो भी बच्चे एनरोल कराना चाहते हैं करवा सकते हैं। इसमें आपको 50 टू 75% का डिस्काउंट इन सभी कोर्सेज पर दिया जा रहा है। चलिए आगे बात कर लेते हैं, क्या है न्यूज। देखिए, Amazon tribes gets internet connectivity after long wait. You will be shocked to know that they do with it, what they do it, कि वो क्या कर रहे हैं उसके साथ, क्या वो इंटरनेट का यूज़ किस प्रकार कर रहे हैं। यदि बात की जाए इंटरनेट की, तो उनको इंटरनेट की सुविधा इसलिए प्रदान की गई ताकि कभी-कभी क्या होता है कि कोई आपातकाल की समस्या हो या फिर कोई ऐसी प्रॉब्लम क्रिएट हो गई हो, क्योंकि वो पूरी दुनिया से डिस्कनेक्टेड रहते हैं, एक जंगल में आराम से अपनी जो संस्कृति है, सभ्यता है, उसके साथ वो वहाँ पर निवास कर रहे हैं। कई बार बहुत सारी प्रॉब्लम्स होती हैं जिन पर सरकार उनकी मदद नहीं कर पाती है, तो यहाँ पे इस उद्देश्य से दिया गया था कि कोई मेडिकल इमरजेंसी हो रही है उनके साथ, कोई समस्या उनके साथ यदि हो रही है तो वो क्या कर सके, उस इंटरनेट के माध्यम से बाहरी दुनिया से संपर्क कर सके और उन्हें बता सके और अपनी मदद, सहायता मांग सके उनसे। लेकिन यहाँ पर उनकी सहायता किन्हीं और जो वस्तु हैं वो उन चीज़ों से हो रही है, प्रॉब्लम्स यहाँ पर क्रिएट होती दिख रही हैं। जो इस जनजाति के जो बुजुर्ग हैं, परिवार के जो बुजुर्ग हैं, उनका कहना है कि ये जो इंटरनेट है ये उनकी संस्कृति को खराब कर रहा है। ठीक, देखिए, ब्राजील के सुदूर क्षेत्र में रहने वाले 2000 सदस्य वाली, मात्र इनकी संख्या कितनी है, 2000 है, मारुबो जनजाति को आखिरकार इंटरनेट की सुविधा मिल गई। अमेज़न जनजाति के जो इंटरनेट सुविधा इनको दी गई है वो किसके द्वारा मिल गई है, तो इसका मुख्य कारण एलन मस्क, एलन मस्क हैं, क्योंकि इनका एक प्रोजेक्ट था स्टारलिंक प्रोजेक्ट, और इस स्टारलिंक प्रोजेक्ट के तहत इन क्षेत्रों में भी इंटरनेट पहुंच चुका है। ठीक है, चलिए आगे बात कर लेते हैं।
क्या है चिंता? देखिए, मारुबो जनजाति के नाम से जाने जाने वाले सुदूर वर्षावन समुदाय को नौ महीने पहले इंटरनेट की सुविधा मिली थी, नाइन मंथ्स कंप्लीट हो चुके हैं। इसके बाद यह समुदाय शुरू जब इंटरनेट को मिला, शुरू में दिया गया, तो ये काफ़ी खुश थे, नई चीज़ें इन्हें देखने को मिल रही थी, ये देश दुनिया उसमें देख पा रहे थे, ठीक है। लेकिन लंबे समय तक इंटरनेट से, क्योंकि इनको बहुत ज़्यादा टाइम हो गया था, लंबे समय से इंटरनेट से दूर थे, ठीक है। हालांकि समुदाय के बुजुर्ग लोगों के अनुसार वेब सुविधा के कारण जनजाति आलसी हो गई है उनकी। पहले वो बहुत ज़्यादा लेबरस थे, अब वो आलसी हो गए हैं। और साथ ही साथ गोरे लोगों, वेस्टर्न कल्चर जो है वो उसको अपना रहे हैं, उनकी आदतें उनमें विकसित हो रही हैं। युवा जनजाति के सदस्यों को अश्लीलता की लत लग गई है। कहना है समुदाय के जो वरिष्ठ नागरिक हैं उनका कि जनजाति के कुछ युवा सदस्य ग्रुप चैट में अश्लील वीडियो को साझा करते हैं, जिस कारण उनके बीच आक्रामक यौन व्यवहार देखा गया है। आक्रामक यौन व्यवहार रेप से रिलेटेड कब बहुत ज़्यादा हम देखते हो कि क्या होता है कि जब लोग ड्रिंक करते हैं या फिर इस तरह के वीडियोस बहुत ज़्यादा देख रहे हैं तो उनके अंदर एक अलग मेंटालिटी, एक हार्मोन्स रिलीज होने लगते हैं। कई बार ये आपके रेप का कारण भी बनता है। तो यहाँ पर जो यौन व्यवहार आप देख रहे हैं, आक्रामक यौन व्यवहार देख रहे हैं, वो इसी का कारण है कि वो उस प्रकार की सामग्री देख रहे हैं जो उनके माइंड को ड्राइवन कर रही है और इसी वजह से क्या हो रहा है, वहां पर इस तरीके की प्रॉब्लम्स देखने को मिल रही हैं। आप देखो, जब से इंटरनेट आया है, हम कहते हैं कि इंटरनेट आया है किस लिए, सोशलाइज होने के लिए, लेकिन आप खुद देखिए कि हम कितने सोशलाइज बचे हैं। बगल में कुछ हो रहा है, हम जा करके उनसे बात नहीं करते, हम चीज़ों को इंटरनेट पर अपलोड कर देते हैं। किसी को हमारी सहायता की जरूरत एट दैट पॉइंट है, लेकिन हम उस टाइम मदद नहीं करते, हम वीडियो रिकॉर्ड कर रहे होते हैं और वीडियो रिकॉर्ड करके इंटरनेट पर डाल देते हैं, जबकि हमें उस टाइम जो ज़रूरत है उस इंसान की मदद करने की है, लेकिन हम क्या कर रहे हैं, रिकॉर्डिंग कर रहे हैं। क्यों? क्योंकि हमें व्यूज़ मिलेंगे, हमें लाइक्स मिलेंगे एंड दस वो वीडियो चला जाएगा। ठीक है, इंटरनेट कई मायनों में अच्छा भी है कि जिन चीज़ों पर सरकार का ध्यान नहीं जाता है, आम जनता वहां तक उनका ध्यान पहुंचा देती है, समस्याओं पर ध्यान पहुंचा देती है। इलेक्शन की बात की जाए, लोकसभा चुनाव की सबसे ज़्यादा उसको ड्राइवन किया है यदि किसी ने, तो इस बार इंटरनेट ने किया है। ठीक है, आप देख रहे हो कि कैसे जनता इन्फ्लुएंस हो रही है चीज़ों से। आपकी इस पर क्या राय है ज़रूर बताइएगा। साथ ही साथ ये भी बताइएगा कि क्या आ, कारण है इसके पीछे, क्या ये सही है, गलत है, किस प्रकार से इंटरनेट का यूज़ होना चाहिए, इंटरनेट के लिए सरकार ने क्या रेगुलेशंस बनाए जाने चाहिए सरकार के द्वारा, और कैसे इस पर निगरानी रखी जा सकती है। यदि मैं पॉइंट की बात करूं तो वर्ल्ड लेवल पर सेकंड प्लेस पर आता है हमारा इंडिया, और फर्स्ट प्लेस पर आ जाता है हमारा पड़ोसी और शत्रु देश पाकिस्तान। फर्स्ट प्लेस पर है, थर्ड प्लेस पर कौन है मुझे नहीं पता, आपको पता हो तो बताना, ठीक है। तो जिस कारण उनके बीच क्या है, आक्रमण यौन व्यवहार बढ़ गया है। परिवारों के बीच संचार में कमी हो गई है। जब हम पास हमारे पास नेट होता है, आपने देखा होगा एक ही रूम में चार लोग बैठे हैं। कई बार ये सिर्फ मैं दूसरों को सलाह नहीं दे रही हूँ, मेरे साथ भी बहुत बार ऐसा होता है कि मैं रूम में होती हूँ, अगल बगल मेरे दोस्त अगर बैठे होते हैं, फ्रेंड बैठी होती है, तो मैं फ़ोन में अगर वीडियो देख रही हूँ, अपना ही वीडियो देख रही हूँ तो मैं उसको देख रही हूँ, मैं टाइम नहीं दे रही हूँ, मैं बात नहीं कर रही हूँ, मैं कंटिन्यू चीज़ें सर्च कर रही हूँ, कोई न्यूज़ देख रही हूँ तो मैं वो कंटिन्यू देख रही हूँ। वो लोग अगर बैठे वो भी सब फ़ोन ही चला रहे हैं, मतलब एक रूम में हम दस लोग बैठे तब भी हम दस क्या कर रहे हैं, फ़ोन चला रहे हैं, आपस में बात नहीं कर रहे। इससे हमारी जो कम्युनिकेशन गैप है वो क्रिएट होता जाता है और यही एक बहुत बड़ा मेंटल गैप जो है वो क्रिएट कर देता है, चाहे वो पेरेंट्स का अपने मदर फादर से हो, चाहे वो एक हस्बैंड का वाइफ से हो, चाहे वो ब्रदर सिस्टर का हो और चाहे सोसाइटी का हो। इसीलिए आपस में अब हम जो एक वर्ड कहा जाता था ना मिलनसार, वो चीज़ें नहीं रह गई हैं। अभी सब अपने में मस्त है और अपने फ़ोन में मस्त है। कुछ नहीं चाहिए, इंसान अगर रूम में अकेला है, उसके पास फ़ोन है तो वो बिल्कुल भी अकेला नहीं है, उसके पास मनोरंजन के बहुत सारे साधन हैं। अकेला पर्सन वो मतलब ना ही उसके पास फ़ोन हो, ना ही और कोई सुविधा हो, ना ही टीवी हो, ना ही इंटरनेट हो, तब पता चलता है कि आप अकेले हो। कोई एक दिन आप ऐसे जी करके देखना, बहुत सुकून मिलता है। मैं ऐसे दस दिन रह करके आई थी विपासना में और लिटरली आपका जो माइंड है वो बहुत फोकस्ड होता जाता है, ठीक है, बहुत अच्छा लगता है उसके बाद। चलिए आगे देख लेते हैं। परिवार के बीच संचार में कमी आई है क्योंकि सदस्यों में दूरियां बढ़ने लगी हैं। मारुबो समुदाय का एक मानक हिस्सा था, ठीक है, कि वो आपस में बातें करते थे। जनजाति के सदस्य अब अपने आसपास के लोगों से भी बात नहीं करते हैं और घंटों घंटों सोशल मीडिया से जुड़े रहते हैं। देखिए गांव का क्या है, गांव का परिप्रेक्ष्य इसीलिए तो अच्छा लगता है कि चार लोग आए, नीम का पेड़ था, बैठ गए, सब आपस में बातें करने लगे, यहाँ ये प्रॉब्लम है, यहाँ ये दिक्कत है, ये देखने लगे। लेकिन अब क्या है, वो कल्चर ही खत्म होता जा रहा है। ठीक है, बात करते हैं जनजातीय क्षेत्र में नकारात्मक प्रभाव की। तो इंटरनेट की सुविधा इस उम्मीद के साथ प्रदान की गई थी कि क्षेत्र में यदि आपात स्थिति होती है तो वहां पर उनके लिए मदद भेजी जा सके, वो मदद बुला सके। लेकिन जब से क्या इंटरनेट सेवा इनको मिली है, इसका यहाँ पर विपरीत ही असर पड़ा है। कई बार आप देखते हो कि जो जंगल में क्योंकि वो लोग निवास करते हैं तो कई बार सांप काटने की घटना देखने को मिलती है, उस टाइम तुरंत उपचार की आवश्यकता होती है, तुरंत यदि मेडिकल उनको ट्रीटमेंट नहीं दिया गया तो डेथ हो जाती है। ऐसा नहीं है कि इससे सिर्फ नकारात्मक चीज़ें ही देखने को मिली हैं जब से इंटरनेट आया है, कुछ पॉजिटिव प्रभाव भी हुए हैं उस जनजाति पर। उस पॉजिटिव प्रभाव में क्या चीज़ें हैं कि सेवा का नकारात्मक प्रभाव ही नहीं रहा है। इस सुविधा से जनजाति क्षेत्र में प्रौद्योगिकी ने पहले ही लोगों को बहुत ज़्यादा जो जान है वो बचाई है। सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि सांप के काटने के मामलों में जिनके लिए त्वरित चिकित्सा और सेवा की आवश्यकता होती है, इस पर क्या है प्रतिक्रिया आई है लोगों की, उन्होंने जल्द से जल्द उपचार करना शुरू कर दिया है, चीज़ों की नॉलेज हो गई, यदि सांप काटता है तो कैसे उससे बचना है, वो इन सारी चीज़ों का प्रयोग कर रहे हैं। मारुबो जनजाति की बात कर लें तो यह एक रूढ़िवादी जनजाति है। यह जनजाति जवारी बेसिन में कुरुका इतुई नदियों के ऊपरी भाग में रहते हैं और इनकी कुल संख्या 2000 है। इनके घरों को मलोका कहा जाता है। ये जो इनका घर है उसको मलोका कहते हैं, जो आयताकार होते हैं। बेसिकली इनके घर जो मिलेंगे आपको वो आयताकार ही मिलेंगे।
इसमें पुरुष शिकार करने, जंगल साफ करने, केले लगाने आदि का कार्य करते हैं। और महिलाओं द्वारा यहाँ पर क्या किया जाता है, तो शरीर की पेंटिंग, चाहे वो सौंदर्य से रिलेटेड हो पेंटिंग, जैसे बंगालीज में आपने देखा होगा कि वो इस तरीके से यहाँ पर पेंट करती हैं जिस, जिस टाइप से, तो वैसे वो बॉडी में यहाँ पर पेंट करते हैं, यहाँ पे पेंट करते हैं, यहाँ पेंट करते हैं, तो उसे आकृति बनाते हैं, ठीक है। जादुई उद्देश्य से की जाती है। ये मक्का, केला, अमरूद आदि की खेती करते हैं। इसका प्रमुख अनुष्ठान भोजन और पेय उत्सव है, ठीक है। जब इनके यहाँ कोई बहुत अच्छा फेस्टिवल होता है, प्रमुख अनुष्ठान होता है, तो उस टाइम ये भोजन और पेय जो उत्सव है वो मनाते हैं। ये जादू टोना में विश्वास करते हैं बेसिकली। बात करेंगे हम स्टारलिंक की, जिसके माध्यम से इनको नेट प्रदान किया गया। देखिए, स्टारलिंक इंटरनेट की सुविधा प्रदान करने के लिए उपग्रहों का एक नेटवर्क है। इसे एलन मस्क की एरोस्पेस कंपनी स्पेस एक्स के द्वारा विकसित किया गया है। आपको पता हो तो ये एक निजी प्राइवेट कंपनी है, निजी कंपनी है, प्राइवेट कंपनी है जो एलन मस्क की है, इसका नाम स्पेस एक्स है, ठीक है। उपग्रहों का यह नेटवर्क लो अर्थ ऑर्बिट LEC में पृथ्वी की सतह से 550 किलोमीटर ऊपर संचालित होता है। इसके विपरीत पारंपरिक रूप से इंटरनेट की सुविधा प्रदान करने वाले उपग्रह पृथ्वी की सतह से अधिक दूरी पर 35,000 किलोमीटर की ऊंचाई पर स्थित है और ये मात्र 5,500 किलोमीटर की ऊंचाई पर स्थित है। कार्यप्रणाली इसकी क्या है, तो जब किसी इंटरनेट सिग्नल को पृथ्वी पर भेजा जाता है तो स्टारलिंक समूह में से एक उपग्रह इसको रिसीव करता है और फिर इंटरनेट में शामिल अन्य उपग्रहों को ये साझा कर देता है। इसी माध्यम से ये जो पहुंच है अमेजन के जंगलों तक भी पहुंच गया इंटरनेट और वहां पे लोगों को मिल रहा है। इसके बाद सिग्नल जब सबसे लक्षित उपग्रह तक पहुंच जाते हैं तो इसे ग्राउंड रिसीवर तक भेज दिया जाता है। स्टारलिंक उपग्रह लेजर प्रकाश का उपयोग करते हुए एक दूसरे को संचरित करते हैं या संचार करते हैं एक दूसरे से, ठीक है। फोर फेज्ड एरे एंटीना से उपग्रह कम समय में ही बड़ी मात्रा में डाटा का स्थानांतरण कर देते हैं, जबकि इनबिल्ट नेविगेशन सेंटर्स जो होते हैं ये क्या है, सटीक इंटरनेट डाटा ट्रांसफर के लिए उपग्रहों की ऊंचाई की जानकारी प्रदान करते हैं। स्टारलिंक उपग्रह की कक्षा LEO में स्थित होने के कारण डाटा ट्रांसफर प्रक्रिया काफी कम समय में हो जाती है और आयन प्रणोदक उपग्रह को कक्षा में ले जाने, संचालित करने और उसके जीवन काल की समाप्ति पर डी ऑर्बिट करने में मदद करते हैं। तो इस तरीके से जो सुविधा है इनको प्रदान की जा रही है, ऐसे ये वर्क कर रहा है स्टारलिंक। चलिए लास्ट में क्वेश्चन देख लेते हैं कि निम्नलिखित में किस महाद्वीप में मारुबो जनजाति पाई जाती है? अफ्रीका महाद्वीप, एशिया महाद्वीप, दक्षिण अमेरिका महाद्वीप या फिर ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप। कमेंट में मुझे आंसर जरूर दीजिएगा। साथ ही साथ ये बताइएगा कि इंटरनेट जो है आज की जनरेशन को कैसे ड्राइवन कर रहा है, क्या प्रोसेस के, क्या कौन से, और सरकार को इसको लेकर के किस प्रकार से नीतियाँ बनानी चाहिए। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए धन्यवाद। लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें।